हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं बेटा आपकी pathanabhiyan की gatividhi patra, जो कि आपकी 38 नंबर की है और आज की जो ये कक्षा है कक्षा 6 से लेकर 8 तक के लिए, और दैनिक यानी दिनांक कौन सी है, 4/3/2022। यहाँ पर बच्चों आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इसे प्रारंभ करने से पहले बेटा बता दूं, ठीक है, कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइसेस को जीत सकते हो। बस उसके लिए वीडियो को करना होता है बेटा लाइक और चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। फुल वीडियो को वॉच करके अगर आप कमेंट करते हो और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करते हो तो आप में से 3 लक्की विनर होंगे जो वीकली 3 होंगे, जिन्हें मंथली प्राइस दिया जाएगा। और मंथली प्राइस में क्या है, स्मार्ट वॉच। तो चलिए बच्चों देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। पुस्तक मेले की सैर। मोहित और उसके दोस्त विश्व पुस्तक मेला घूमने गए। उन्होंने वहाँ विभिन्न पुस्तक स्टॉल देखी। आइए आर एन प्रकाशन की पुस्तक की सूची के भाग को देखते हैं। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। पुस्तक की सूची, शीर्षक बुद्धिमान बीरबल, अंकित मूल्य 20 रुपये, छूट हमारी पाँच रुपये नब्बे पैसे और कर मूल्य हमारा कितना हो गया, कर मूल्य हो गया चौदह रुपये दस पैसे। इसी तरीके से बेटा आप क्या करोगे, तो बेटा यहाँ पर देखो सुरीला तानसेन पैंसठ रुपये अंकित मूल्य है, छूट हमें तेरह रुपये दस पैसे की मिली है, तो हमारा कर मूल्य क्या होगा। तो देखो बेटा क्या होता है, देखो कर मूल्य क्या होता है, देखो कर मूल्य होता है हमारा क्या, अंकित मूल्य, इस बात को याद रखिएगा, अंकित मूल्य बराबर क्या होता है, कर मूल्य प्लस छूट। ठीक है, कर मूल्य प्लस छूट, अगर छूट दी गई है तो छूट हो जाता है। तो देखो बेटा अंकित मूल्य यहाँ पर दिया गया पैंसठ रुपये और कर मूल्य हमें क्या करना है, पता करना है। तो यहाँ छूट कितने की हो जाएगी, छूट हमारी देखो तेरह रुपये दस पैसे की है, तो पैंसठ में से पैंसठ माइनस तेरह रुपये दस पैसे करेंगे तो कर मूल्य आ जाएगा, और कर मूल्य बराबर हमारा कितना हो जाएगा, तो देखो पैंसठ में से तेरह को माइनस करेंगे बावन आएगा, और बावन में से दस को माइनस कर देंगे तो हमारा इक्यावन रुपये नब्बे पैसे आ जाएगा। ठीक है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा बेटा, इसका उत्तर हो जाएगा इक्यावन रुपये नब्बे पैसे। ठीक, आगे देखिए क्या कहा गया है, रंग बिरंगी कविताएं एक सौ तीस रुपये की है और कितने की पड़ी है जाके बेटा ये, ये पड़ी है पच एक सौ पाँच रुपये साठ पैसे। तो देखो बेटा इसको कैसे निकालेंगे, तो इसको निकालने का वही तरीका, आप एक सौ तीस में से क्या कर दो, एक सौ तीस रुपये ज़ीरो ज़ीरो में से क्या कर दो, एक सौ पाँच माइनस साठ कर दो, तो आपका कितना आ जाएगा, याद रखिएगा यहाँ पर ज़ीरो का ज़ीरो चार आ जाएगा, यहाँ से कैरी गया एक, ठीक है। तो देखो बेटा यहाँ पर है नौ, नौ में से पाँच गए बेटा बचे चार, नौ में से पाँच गए बेटा बचे चार, और यहाँ पर कितना है, यहाँ है दो, और दस में से दो गए बच्चे चौबीस, यानी कि हमें कितने रुपए की छूट मिली है, चौबीस रुपये चालीस पैसे की छूट मिली है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या दिया गया है, जानवरों की पाठशाला पंचानबे रुपए की और सात रुपये अस्सी पैसे की छूट है। तो सात रुपये देखो है कितने की, है पंचानबे रुपए की, छूट हमको मिली है सात रुपये अस्सी पैसे की, कितने की, सात रुपये अस्सी पैसे की छूट है। माइनस कर देंगे तो देखो यहाँ से गया एक कैरी इधर, तो यहाँ हो गया नौ और यहाँ हो गया दस, ठीक है, और यहाँ कितना बचा चार। तो देखो बेटा दस में से दस, ठीक है, अब देखो यहाँ पे हमें दस लेने की जरूरत ही नहीं, यहाँ दस ले लो सीधे, ठीक है, क्योंकि पीछे तो ज़ीरो ही है, ज़ीरो का ज़ीरो, आठ में से दस में से आठ गए बच्चे दो और यहाँ चार, ठीक है, यहाँ से एक कैरी लेंगे तो ये आठ बन जाएगा और यहाँ एक चला जाएगा, तो चौदह में से सात गए बच्चे सात, और यहाँ पर कितना हो जाएगा बेटा आठ, ठीक है, यानी कि यहाँ पर कितना हो गया आंसर आ गया सत्तासी रुपये बीस पैसे, ठीक। अगला प्रश्न देखिए क्या दिया गया है, अगला प्रश्न दिया गया है योग, ठीक है, योग की चालीस रुपए की बुक थी और क्या कहा गया हमसे, चालीस रुपए की बुक थी, इसका मतलब क्या है तीन पैंतीस, ठीक है, पचास की पड़ी है, तो आप यहाँ पर देखोगे चालीस रुपए की बुक है, ठीक है, और हमें क्या पता करना है, छूट पता करनी है, तो छूट बराबर कितना हो जाएगा, छूट बराबर फिर यहाँ से हो जाएगा जाके पैंतीस रुपये पचास पैसे। अब यहाँ से देखो चालीस माइनस पैंतीस पचास कर देंगे अगर हम, तो छूट आ जाएगी हमारी, तो छूट बराबर यहाँ से कितना हो गया चार रुपये पचास पैसे, तो इसका उत्तर क्या हो गया बेटा, चार रुपये पचास पैसे हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या दिया गया, अगला प्रश्न दिया गया है, ठीक है, अगला प्रश्न दिया गया धरती गोल है, ठीक है, इसमें देखिए ये डेढ़ सौ रुपये की थी, एक सौ पच्चीस रुपये की उसको पड़ी है, तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डेढ़ सौ माइनस एक सौ पच्चीस बराबर छूट हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर पच्चीस बराबर कितना हो गया, छूट हो गया।
तो यहाँ पच्चीस रुपये की हो गई। वहीं पर पश्चिम की ओर दो सौ चालीस रुपये की और तीन सैंतीस रुपये बीस पैसे की छूट है। तो दो सौ चालीस माइनस क्या कर दो, सैंतीस रुपये बीस पैसे बराबर क्या हो गया, कर मूल्य हो गया, है ना। तो यहाँ पर देखो सैंतीस रुपये बीस पैसे माइनस करेंगे तो दो रुपये दो सौ दो रुपये, ठीक है, अस्सी पैसे इसका उत्तर हो जाएगा। दो सौ दो रुपये अस्सी पैसे इसका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला देखो बेटा क्या दिया गया, गुरुत्वाकर्षण की खोज। तो तीन सौ निन्यानबे की ये है और दो सौ चालीस रुपये पचास पैसे की पड़ी है, छूट बराबर हमारा क्या हो जाएगा, तो आप देखोगे यहाँ से जाके बेटा, ठीक है, तीन सौ निन्यानबे डॉट जीरो जीरो और यहाँ से दो सौ चालीस रुपये पचास पैसे। तो आप देखोगे यहाँ से एक इधर कैरी जाएगा तो दस हो जाएगा, तो यहाँ कितना बच जाएगा, पचास, ठीक है। यहाँ क्या है, आठ हो गया, यहाँ पाँच हो गया और यहाँ पर एक हो गया, यानी कि एक सौ अट्ठावन रुपये पचास पैसे की छूट मिली। कितनी, एक सौ अट्ठावन रुपये पचास पैसे की। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया। हमसे दिया गया है कि मोहित ने सूची से क्रम संख्या एक तीन आठ एक तीन चार आठ पर पुस्तक खरीदने के लिए चुनी, तो मोहित कितने पैसे खर्च किए। तो मोहित ने कौन कौन सी ली है, संख्या एक की, तीन की, चार की और आठ की, ठीक है। तो देखो बेटा कौन कौन सी ली है उसने, एक की ली है, तीन की ली, चार की और आठ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा। तो बेटा आप लोग देखोगे यहाँ पर, ठीक है, क्या देखोगे इस जगह पे, इस जगह पे आपको दिखेगा, तो बेटा क्या दिखेगा, देखो यहाँ पर दिखेगा कि पहली वाली बुक की कीमत कितनी है, एक चौदह रुपये दस पैसे। दूसरे नंबर की, तीन नंबर की बुक की कीमत कितनी है, एक सौ पाँच रुपये, ठीक है, साठ पैसे। चार नंबर की कितनी है, सत्तासी रुपये बीस पैसे। और आठ नंबर की कितने की, दो सौ चालीस रुपये पचास पैसे। सबको ऐड करेंगे, यहाँ आ जाएगा जीरो, यहाँ हो जाएगा एक छः सात हो गया, सात और दो नौ, नौ और पाँच चौदह का चार हासिल गया बेटा एक, एक और चार पाँच हो गया, पाँच और पाँच दस हो गया, दस और सात कितना हो गया बेटा, चौदह हो गया, ठीक है, दस और सात, सॉरी दस और सात कितना हो गया बेटा, सत्रह हो गया, सत्रह का सात हासिल गया एक, एक और दो और दो और आठ, दस, दस चार चौदह का चार हासिल गया एक, तो चार सौ चार सौ सैंतालीस रुपये चालीस पैसे इसका क्या हो जाएगा, पहले वाले का आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो पहले वाले का आंसर क्या हो जाएगा, चार सौ सैंतालीस रुपये चालीस पैसे इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं क्या दिया गया है। वंशिका ने योगा पुस्तक खरीदने के लिए विक्रेता को पचास रुपये दिए, अब उसके पास कितने रुपए बचे। ठीक है, तो देखो बेटा, देखो योगा पुस्तक है कितने की, तेरह पैंतीस रुपये पचास पैसे की, और उसने कितने दिए थे, तो देखो बेटा पचास रुपये में पैंतीस रुपये पचास पैसे को माइनस कर दोगे तो आपका कितना बचेगा, चौदह रुपये पचास पैसे। कितना बचेगा पैसा, चौदह रुपये पचास पैसे। ठीक, ये हो जाएगा इस वाले का उत्तर। इसके बाद हमसे पूछा गया है कौन सी सूची की बुक वह खरीद, इस सूची की कौन सी बुक को खरीद सकती है, तो चौदह रुपये दस पैसे की बुक है कौन सी, बुद्धिमान बीरबल। तो दूसरे वाले का उत्तर क्या हो जाएगा, बुद्धिमान बीरबल बुक खरीद सकती है। ठीक है, तो ये वाला ही जो हो जाएगा दूसरे का, ठीक है, कौन सा है ये दूसरे का, खा वाला। ठीक है, तो बुद्धिमान बीरबल, ठीक है, दूसरे के खा का आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या दिया गया है। अगला प्रश्न दिया गया है, अजमल ने नीचे दी गई कुछ पुस्तकें खरीदी। ठीक है, देखिए क्या दी गई है, पुस्तक का नाम है धरती गोल है, चार प्रतियां ली और पश्चिम की ओर सात। तो देखो बेटा धरती गोल है कितने रुपए की है, तो धरती गोल है एक सौ पच्चीस रुपए की है और इसकी चार ली हैं इसने। तो देखो एक सौ पच्चीस गुणे चार करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा भाई, तो हमारा आ जाएगा पाँच सौ रुपये। ठीक, इसके बाद पश्चिम की ओर, तो पश्चिम की ओर जो किताब है तो बेटा वो कितने की थी, वो दो सौ दो रुपये अस्सी पैसे की थी, है ना, दो सौ दो रुपये अस्सी पैसे की वो थी। तो देखो दो सौ दो रुपये डॉट अस्सी पैसे को सात से गुणा करो, तो बेटा इसको जब गुणा करेंगे तो ज़ीरो, जब सात को ज़ीरो से गुणा करेंगे ज़ीरो, सात को आठ से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा बेटा, छप्पन का छः हासिल जाएगा पाँच, सात को दो से गुणा करेंगे चौदह और दो उन्नीस, ठीक है, और इसके बाद फिर यहाँ पर कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। ठीक है, तो देखो बेटा आपके कितने चौदह सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे की ये हो गई। अब हमसे कहा कुल कितना खर्चा किया उसने, तो बेटा आप यहाँ पर देखोगे चौदह सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे ये, और प्लस इसमें ढाई सौ और कर, ठीक है, ढाई सौ क्यों बेटा, पाँच सौ और जोड़ दो, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा बेटा, ठीक है, यहाँ पर तो पाँच सौ हो जाएंगे ना, तो पाँच सौ इसमें और जोड़ दो। ठीक है, जैसे ही पाँच सौ जोड़ोगे तो हमारा कितना हो जाएगा साठ, ठीक है, नौ एक नौ एक, यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे।
साठ पैसे। तो पुस्तकों के विक्रय मूल्य पर खरीदा, जो बिकने वाला मूल्य है उस पर खरीदा है, तो ये सब टोटल करने पर उन्नीस सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे हो गया इसका क्या आंसर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। आगे दिया गया है तो बेटा उसने जो है, ठीक है, विक्रेता को कितने रुपए दिए होंगे, तो उन्नीस सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे इसका आंसर हो गया, ठीक है। आगे देखिए अगला प्रश्न दिया गया है चार नंबर का कि आप अपने विद्यालय के पुस्तकालय में अपनी मनपसंद पुस्तक लीजिए और उस पुस्तकालय, उस पुस्तक के बारे में निम्नलिखित जानकारी पूरी कीजिए। जैसे देखो बेटा, विद्यालय से जो आपकी मनपसंद पुस्तक हर विद्यालय के अंदर देखो रहती है, और वो कौन सी पुस्तक है, वो पुस्तक है बुद्धिमान बीरबल। कौन सा? बुद्धिमान बीरबल। तो बुद्धिमान बीरबल, ठीक है, और इसके प्रकाशन कौन है? इसके प्रकाशन है आर एन प्रकाशन, ठीक है। कौन से? आर एन प्रकाशन इसके प्रकाशन है। तो बेटा आप यहाँ पर क्या लिखोगे, देखो इसका मूल्य भी आपको मैं बता देता हूँ, सबसे सस्ती और सबसे अच्छी किताब है चौदह रुपये चौ दस पैसे की। तो देखो बेटा यहाँ क्या हो जाएगा, इसका आंसर लिख देना आप बुद्धिमान, ठीक है, बीरबल। इसके प्रकाशन कौन है? आर एन प्रकाशन, ठीक है बेटा, आर एन प्रकाशन इसके प्रकाशन है, और इसका मूल्य कितना है, चौदह रुपये दस पैसे, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर लिख देना। आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है, ठीक है, यहीं पर समाप्त होती है। इसके नीचे देखते हैं और क्या दिया गया। आप उस पुस्तक को अपने एक मित्र को पढ़ने की सलाह दें और उसके साथ मिलकर पढ़ें, ठीक है। तो आप ये चीज़ें कर लेंगे, ठीक है। आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है, यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।